हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों यह जानकारी विधवा पेंशन योजना को लेकर है। दोस्तों अगर आपके घर में कोई विधवा महिला है और आप उस विधवा महिला को इस योजना का लाभ दिलवाना चाहते हैं तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस जानकारी में हम आपको बताएंगे किस प्रकार आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं, क्या दस्तावेज मांगे गए हैं, योग्यता, पात्रता आदि संपूर्ण जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप और विस्तार पूर्वक दी जाएगी। दोस्तों वीडियो को पूरा वॉच करिएगा तभी आप जानकारी अच्छे से समझ पाएंगे। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे छोटा सा निवेदन है, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारे वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वह समय समय से मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए अब आपको लेकर चलते हैं वीडियो के नोटिफिकेशन पर और आपको देते हैं सभी महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों राजस्थान विधवा पेंशन योजना 2022 दोस्तों 500 से 1500 रुपये प्रति माह मिलने वाले हैं। ऑनलाइन आप आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों दस्तावेज क्या मांगे गए हैं, कितनी योग्यता रखी गई है, पात्रता आदि सभी महत्वपूर्ण जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले राजस्थान विधवा पेंशन योजना के लाभ जान लेते हैं। क्या इसके लाभ हैं दोस्तों? राजस्थान सरकार द्वारा शुरू की गई विधवा पेंशन योजना का मुख्य उद्देश्य विधवा महिलाओं को आर्थिक सहायता प्रदान करना है और पति की मृत्यु के बाद महिलाओं का जीवन यापन करना बहुत ही कठिन हो जाता है और महिलाएं रोजगार की तलाश में भटकती रहती है या तो उनको किसी के ऊपर निर्भर होना पड़ता है। राजस्थान सरकार का मानना है कि यदि सरकार महिलाओं को आर्थिक सहायता प्रदान करती है तो उन बेबस महिलाओं को किसी अन्य व्यक्ति के ऊपर अपना अपनी हर आवश्यकता के लिए निर्भर नहीं रहना पड़ेगा, महिला आत्मनिर्भर बन पाएगी। दोस्तों हर महीने महिलाओं को पेंशन दी जाएगी तो विधवा महिलाओं के आत्मबल में भी वृद्धि होगी और उनको सम्मान प्राप्त होगा। दोस्तों दोस्तों, राजस्थान विधवा पेंशन योजना हाईलाइट। अब दोस्तों इसमें आप ये देख लीजिए, यहाँ पर ये योजना का नाम है। योजना का नाम है राजस्थान विधवा पेंशन योजना। शुरू कब की गई है दोस्तों? ये राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है। प्रति माह दोस्तों पंद्रह सौ रुपये मिलने वाले हैं इस योजना के। लाभार्थी कौन हो सकता है दोस्तों? जो इसका लाभार्थी वह सिर्फ विधवा महिला ही हो सकती है राज्य की। संबंधित विभाग, कौन से विभाग संबंध है दोस्तों? ये सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग है। दोस्तों राजस्थान विधवा पेंशन योजना के आवश्यक प्रमाण पत्र तथा दस्तावेज, अब दोस्तों जान लेते हैं इसके बारे में भी। राजस्थान विधवा पेंशन का लाभ लेने के लिए आवश्यक महिला के पति का मृत्यु प्रमाण पत्र होना चाहिए आपके पास, बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। और इस योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदक का बैंक खाता होना अनिवार्य है, आपके पास बैंक खाता होना चाहिए, अकाउंट ऑफ एप्लीकेंट होना अनिवार्य है। दोस्तों आवेदक महिला का आय प्रमाण पत्र की प्रति कॉपी, यानी कि आपके पास छाया प्रति होनी चाहिए आय प्रमाण पत्र की, और साथ ही महिला की वोटर आईडी होनी चाहिए। आवेदक महिला के पास आधार कार्ड प्रति, आधार कार्ड की फोटो स्टेट आपके पास होनी चाहिए दोस्तों, ओरिजिनल भी आपके पास होना चाहिए। आवेदक के पास आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, एज प्रूफ सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। राजस्थान विधवा पेंशन योजना पात्रता मानदंड आवेदन प्रक्रिया अब दोस्तों जान लेते हैं। उम्मीदवारों को विधवा पेंशन योजना widow pension स्कीम के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए निम्नलिखित पात्रों मानदंडों को पूरा करना होगा। आइए जानते हैं दोस्तों इसके बारे में। राजस्थान विधवा पेंशन योजना की पात्रता जांच करने की पूरी प्रक्रिया नीचे बताई गई है दोस्तों, हमने इसमें नीचे बताई गई है। अभ्यर्थियों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन राजस्थान सरकार की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा, लिंक उल्लेखित। दोस्तों तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप नोट कर लीजिए, ये आपके बहुत काम आने वाली है। Rajasthan S S P dot official dot portal. दोस्तों वेब होम पेज पर ऊपर मेन्यू पट्टी में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको मिलेगा, अनुभाग पर क्लिक कर दें। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो आप ये पढ़ सकते हैं। अठारह साल से ऊपर की सभी महिलाएं जो विधवा, तलाकशुदा, पति द्वारा छोड़ी गई मुख्यमंत्री एकल नारी पेंशन योजना के लिए पात्र हैं, वे सब महिलाएं लाभ ले सकती हैं। पेंशन का लाभ उठाने के लिए आवेदक के पास परिवार की वार्षिक आय सभी स्रोतों से अड़तालीस हज़ार रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए दोस्तों। कम चल जाएगी लेकिन दोस्तों अड़तालीस हज़ार से अधिक नहीं चलेगी। विधवा महिलाओं के लिए पेंशन दोस्तों अठारह से उनहत्तर, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, अठारह से उनसठ साल 59 वर्ष की आयु के बीच महिलाओं को पाँच सौ रुपये की मासिक सहायता मिलेगी। दोस्तों, साठ से चौहत्तर वर्ष की आयु के बीच की महिलाओं को एक हज़ार रुपये की मासिक पेंशन मिलेगी। और दोस्तों, पिछहत्तर साल से ऊपर की महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये मासिक सहायता मिलेगी। दोस्तों, ये एक नोट है, इसके बारे में जान लेते हैं, आपको बता देते हैं। सभी पेंशन भोगी भामाशाह कार्ड विवरण के माध्यम से अपने योग्यता मानदंडों की जांच कर सकते हैं, अगर आपके पास है तो। इसके अलावा पेंशन भोगी लिंग और श्रेणी, वैवाहिक स्थिति, आयु, बीपीएल प्रकार और अन्य विवरण के माध्यम से अपनी योग्यता भी देख सकते हैं। सभी उम्मीदवार को आवेदन पत्र भरना होगा। फिर राजस्थान में जिला तालुका में सामाजिक कल्याण अधिकारी, सोशल वेलफेयर ऑफिसर को विदित भरा हुआ आवेदन पत्र दोस्तों जमा करना होगा। सभी अनुमोदित आवेदक पेंशन राशि प्राप्त करना शुरू कर सकेंगे। ये आवेदक अपनी पेंशन स्थिति की जांच कर सकते हैं और विधवा पेंशन लाभार्थी सूची में अपना नाम देख सकते हैं। राजस्थान विधवा पेंशन योजना फार्म पीडीएफ डाउनलोड करें। दोस्तों, सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, उसके बाद वहां से आपको एक पीडीएफ जो फार्म है वह डाउनलोड करना होगा, उसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, राज राजस्थान विधवा पेंशन मुख्यमंत्री एकली नारी सम्मान पेंशन योजना के लिए आवेदन करने वाले सभी उम्मीदवार आवेदन पत्र भर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने से पहले सभी उम्मीदवार दोस्तों भामाशाह विवरण के माध्यम से या अन्य विवरणों के माध्यम से अपने योग्यता मानदंडों की जांच कर सकते हैं। दोस्तों, पीडीएफ प्रारूप में राजस्थान विधवा पेंशन योजना 2021-22 पंजीकरण form registration form PDF download करना होगा। दोस्तों, आशा करते हैं दोस्तों आपको जानकारी अच्छे से समझ आई होगी। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। दोस्तों, आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि सरकार द्वारा जो भी वैकेंसी निकाली जाती है उसकी जानकारी आपको दी जाती है, चाहे वह सरकारी हो या संविदा पर सरकार द्वारा निकाली गई नौकरी हो, यहाँ पर आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। और दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब दोस्तों आपसे चाहते हैं इजाज़त और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।